कहते हैं मानल जीवन में जो सबसे बड़ा पुन्य हासिल किया जा सकता है वो है चारो धामों की यात्रा का पुन्य ना इससे बड़ा कोई पुन्य है ना इससे महान कोई यात्रा मैं अपनी भक्ति और भावनाय लेकर जगत के नात प्रभु जगन नात के धाम श्री जगन नात कुरी को प्रणाम करती हूँ भगवान नारायन चार अलग-अलग रूपों में भारत के चारो दिशाओं में विद्यमान है श्री जगन नात पुरी एक ऐसा ही पावन धाम है जहां प्रभु जगन नात के रूप में साक्षाद भगवान विश्नु विराजमान है पुराणों में वर्णन है कि क्रिश्न की पत्रानिया एक बार माता रोहिनी से श्री क्रिश्न भगवान और गोपियों की ट्रेम कथाएं सुन रही थी श्री क्रिश्न की बेहन सुभद्रा भी उस समय वहां मौजूद थी लेकिन उनका उस समय ये कथा सुनना उचिक नहीं था माता के आदेश पे वे दर्वाजे के बाहर जाकर खड़ी हो गए उसी समय भगवान श्री क्रिश्न और उनके भाई बलराम वहां आपहुचे सुभद्रा ने दोनों भाईयों को दर्वाजे पर ही रोक लिया लेकिन अंदर की आवाजें बाहर आती रही और तीनों वो अद्भुत प्रेम कथाएं सुनते रहे माता रोहिनी का वर्णन था ही कुछ ऐसा वे तीनों प्रेम द्रवित हो उठे उसी समय नारत मुनी वहां आपहुचे और उन्होंने प्रात्ना की कि इसी प्रेम द्रवित रूप में वे तीनों विराजमान हो श्रीकृष्ण ने वचन दिया की कलियूग मेवे सुभद्र और बलभद्र के साथ श्री जगनात के नाम से दारू विग्रह यानि काठ की मुर्तियों में विराजमान होंगे तलियुक के इस पावन धाम में राजा इंद्रद्युम्न को काट की शिला में दर्शन देकर भगवान जगन्नाथ निलान्चल की धर्ती पर बस गये काट की उस विशाल शिला से प्रभु जगन्नाथ, बल भद्र और देवी सुभद्रा की प्रतिमाय स्वयम भगवान विश्व कर्मा ने अपने हाथों से रची थी भगवान जगन्नाथ की नील मणी से निर्मित, मूल मूर्ती, अग्रु व्रिच के नीचे मिली थी यह इतनी चका चौन्द करने वाली थी की धर्म ने इसे प्रिथ्वी के नीचे छुपाना चाहा, मालवा नरेश इंद्र द्युम्न को स्वप्न में यह मूर्ती दिखाई दी थी तब उसने कड़ी तपस्या की और तब भगवान विश्णू ने उसे बताया की वह पूरी के समुद्ध तट पर जाए और उसे एक धारु यानि काट का लठ्था मिलेगा उसी लकडी से वह मूर्ती का निर्माण कराए राजा ने ऐसा ही किया कहते हैं राजा को भगवान विश्णू और विश्व कर्मा बड़ई कारीगर और मुर्ती कार के रूप में मिले किन्तु उन्होंने राजा के सामने ये शर्त रखी कि जब तक मुर्ती तयार नहीं हो जाती वे एक कमरे में बंद रहेंगे राजा या अन्य कोई भी उस कमरे के अंदर नहीं आएगा मा के अंतिन दिन जब कई दिनों तक कोई भी आवाज नहीं आई तो उचसुकता वश राजा ने कमरे में जहाका और वह व्रिद कारिगर बाहर आया उसने राजा से कहा कि मुर्तिया अभी अपूर्ण है उनके हाथ नहीं बने राजा के अफसोस करने पर मुर्तिकार ने बताया कि यह सब दैवश हुआ है और यह मुर्तिया ऐसी ही इस्थापित होकर पूजी जाएंगी तभी से भगवान जगनात बल भद्र और सुभद्रा की मुर्तिया यहां इस्थापित की गई है पूरी का श्री जगनात मंदिर एक हिंदू मंदिर है जिसकी गर्णा चार धामों में की जाती है यह भारत के ओडिसा राजि के तटवर्ति शहर पूरी में इस्थित है यह वैश्नो संप्रदाय का मंदिर है जो भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है इस मंदिर में भगवान जगनात अपने भाई बल भद्र और बहन सुभद्रा के साथ काठ की मुर्तियों के रूप मे विराजमान है वर्तमान मंदिर के निर्मान कारे को कलिंग राजा अनंत वर्मन चोडगंग देव ने आरंभ कराया था कलिंग शैली के मंदिर इस्थापतिकला और शिल्प के आश्चर जनक प्रियोग से परिपूर्ण यह मंदिर भारत के भव्यतम इसमारक स्थलों में से एक है मंदिर के शिकर पर भगवान विश्णू का सुदर्शन चक्र मंडित है इसे नील चक्र भी कहते हैं यह अश्ट धातु से निर्मित है और अतिपावन और पवित्र माना जाता है मंदिर का मुख के ढाचा 65 मीटर उचे पाशाड चबूत्रे पर बना है इसके भीकर आ भारत की सबसे बड़ी रसोई के रूप में मानी जाती है इस विशाल रसोई में भगवान को चढ़ाने वाले महाप्रसाद को तैयार करने के लिए 500 रसोई हैं तथा 300 सहयोगी काम करते हैं भगवान जगननात देवी सुभद्रा और बलभद्र की प्रतिमाए उसी साल बदली जाती है जब साल में आशाड के दो महीने आते हैं 19 साल में यह अवसर आता है वैसे कभी कभी 14 साल में भी ऐसा होता है इस मौके को नव कलेवर कहते हैं भगवान जगननात की मुर्ती के लिए पेड़ चुनने के लिए कुछ खास बातों का ध्यान दिया जाता है जैसे भगवान जगननात वह देव प्रतिमाओ का निर्माण दारू यानि नीम की लकड़ी से किया जाता है भगवान जगननात का रंग सावला होता है नीम का व्रिच उसी रंग का होना चाहिए पेड में चार प्रमुक्षा खाएं होनी चाहिए पेड के नजदी जलाशे शमसान और चीटियों की बांबी होनी चाहिए पेड की जड में साप का बिल भी होना चाहिए वह किसी तिराहे के पास हो या फिर तीम पहाडों से घिरा हुआ होना चाहिए पेड के पास वरोण, सहादा और बेल का व्रिक्ष होना चाहिए हिंदु धर में जगनात पुरी का विशेश महत्व है पुराणों में इसे धर्ती का वैकुंट कहा गया है भगवान जगनात को पुर्शोत्तम और पुरी को पुर्शोत्तम छेत्र, नीलाद्री, नीलपुरी, नीलान्चल, शंक छेत्र, जगनात धाम और श्री छेत्र भी क रामेश्वरम में स्नान, बद्रिनाथ में ध्यान, पुरी में भोज और द्वारिका में शयन करते हैं। भगवान जगननाथ की रथ यात्रा विश्व प्रसिद्ध है। कहते हैं, राजा इंद्र द्युम्न द्वारा मुर्तियों की स्थापना के समय एक आकाश वाड़ी हुई कि भगवान जगननाथ वर्ष में एक बार अपनी जन्म भूमी जरूर आएंगे। इसकंद पुराण के उतकल खंड के अनुसार, राजा इंद्र द्युम्न ने आशाण शुक्ल दुतिये के दिन प्रभू के लिए उनकी जन्म भूमी जाने के लिए विवस्था की, तभी से ये परंपरा रथ यात्रा के रूप में चली आ रही है। जगनात मंदिर का वार्शिक रथ यात्रा महोत्सव जग प्रसिद्ध है। यात्रा की तैयारी श्री क्रेश्न, सुभध्रा और बलराम के रथों के निर्माण के साथ अक्षय तृतिया पर आरंब होती है। ये रथ दारू नामक लकडियों से निर्मित किये जाते हैं, जो की एक विशेस्ता ये है कि इनमें इस्तिमाल की जाने वाली लकडियों में एक भी कील नहीं ठोकी जाती, इन्हें रसियों से बांध-बांध कर तैयार किया जाता है। आशाड महीने की दुतिय तिथी को इस दस दिन चलने वाले रथ यात्रा का आरंब होता है। भगवान जगनात के रथ को नंदी घोश या गर्ण ध्वज कहा जाता है। इसमें 16 पहिये होते हैं और ये 45 फिट उचा होता है। इस रथ में 832 लकडि के टुकड़े इस्तिमाल होते हैं। रथ को लाल और पीले कपड़े से ढखा जाता है। इस रथ का सार्थी है दारुक और इसक शंक, बलाहक, श्वेत और हरिदाश्व नाम के चार सफेद घोड़े जोते जाते हैं। रथ की रख्षा के लिए सुदर्शन इस्तंब भी होता है। रथ को खीचने वाली रशी शंक चून कहलाती है जो एक प्रकार के नाक का नाम है। देवी सुभद्रा के रथ को दर्प के सार्थी हैं। इस रथ की द्वारपाल गंगा और यमुना होती है। इनके रथ के ध्वज का नाम नंदविका है। इनके रथ में लाल रंग के चार घोड़े होते हैं। इस रथ को खीचने वाली रशी का नाम स्वर्ण चूड़ है। इस रथ में 593 टुकड़े लगे हो इस रथ के रषक वासुदेव और सार्थी मताली हैं, इनके रथ की धवजा का नाम उनानी है, इस रथ में काले रंग के चार घोडे लगे होते हैं, नंद और सुनंद नाम के दो द्वारपाल होते हैं, रथ की रक्षा के लिए हल और मुसल भी होता है। इस रत को खीचने वाली रसी का नाम मुवासुकी है, जो एक नाक का नाम है। ऐसा कहा जाता है कि रत यात्रा के जरिये भगवान मौसी के घर जनक पूर जाते हैं। जानता। गुम्बत की छाया नहीं बनती। या दुनिया का सबसे भव्य और उचा मंदिर है। या मंदिर चार लाक वर्ग फुट में फैला है। और इसकी उचाई 214 फुट है। मंदिर के पास खड़े रहकर इसका गुम्बत देख पाना असंभव है। मुख्य गुम्बत क कि छाया दिन के किसी भी समय अद्रिश ही रहती है। चमत कारिक सुदर्शन चक्र पुरी में किसी भी अस्थान से आप मंदिर के शिर्ष पर लगे सुदर्शन चक्र को देखेंगे तो वह आपको सदेव अपने सामने ही लगा दिखेगा। इसे नील चक्र भी कहते हैं या अश्टधातु से निर्मित हैं। हवा की दिशा। सामान्य दिनों के समय हवा समुद्र से जमीन की तरफ आती है और शाम के दोरान इसके विप्रीत लेकिन पुरी में इसका उल्टा होता है। अधिकतर समुद्री तटो पर आम तोर पर हवा समुद्र से जमीन की ओर आती है लेकिन यहाँ जमीन से समुद्र की ओर जाती है कहते हैं मंदिर के गुम्बत के आज पास अब तक कोई पक्षी उड़ता हुआ नहीं देखा गया है इसके उपर से विमान नहीं उड़ाया जा सकता दुनिया का सबसे बड़ा रसोई घर 500 रसोई ये 300 सहयोगियों के साथ बनाते हैं भगवान जगन नात का प्रसाद प्रसाद पकाने के लिए 7 बर्तन एक दुसरे पर रखे जाते हैं और सब कुछ लकड़ी पर ही पकाया जाता है इस प्रक्रिया में शिर्ष बर्तन में सामगरी सबसे पहले पकती है अर्थात सबसे उपर रखे बर्तन का खाना सबसे पहले पक जाता है समुद्र की ध्वनी कहते हैं यहां मंदिर के अंदर पहला कदम रखते ही समुद्र के लहरों की आवाज सुनाई देनी बंध हो जाती है वही मंदिर के बाहर कदम रखते ही लहरों की इस पश्ट द्वनी सुनी जा सकती है भगवान जगन नात जगत के नात है इनके दर्शन से बड़ा कोई महाप्रसाद नहीं धन है उडिसा की ये नगरी जहां जगत के नात वास करते हैं हमारी यात्रा का स्वभाग्य है कि हमने आज इस पावन मंदित और तिर्थ अस्तल के दर्शन किये विश्वास कीजिए गीता के भक्ती योग में श्री नारायन ने कहा है धर्ती आकाश एक हो सकते हैं नदी अपनी रह बदल सकती है सुर्य की आक ठंडी हो सकती है लेकिन सच्चे दिल से की गई प्रात्ना कभी अंसुनी रह जाएं ये संभो नहीं हमारी प्रात्नाओं का इश्वर के पास एक ही उत्तर है तथास दू